मई 2024 को बृहस्पति का राशि परिवर्तन होने वाला है, एक दो दिन बचा हुआ है अभी। तो इस राशि परिवर्तन से ये साल का सबसे बड़ा राशि परिवर्तन है। बृहस्पति देव अपनी मेष राशि से वृषभ राशि में आ रहे हैं, यानी कि अभी एक नंबर में बैठे हुए हैं और वहां से निकल के दो नंबर में जाएंगे। दो नंबर वृषभ राशि को कहते हैं। तो सभी की सभी कुंडलियों पर कुछ ना कुछ प्रभाव पड़ने वाला है। पूरे मानव जीवन पर, पूरे समाज पर इसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है। किसी कुंडली के लिए यह शुभ होगा, किसी के लिए अशुभ होगा। और इसको लेकर YouTube में भी बड़ा बवाल मचा हुआ है। आप जब भी वीडियो खोलते हैं तभी देखते होंगे बृहस्पति का राशि परिवर्तन ये होने वाला है, वो होने वाला है, ऐसा होगा, वैसा होगा, इस राशि के लिए ये होगा, उस राशि के लिए वो होगा। तो मैं आज आपको सभी राशियों के बारे में क्लियर करने वाला हूं। देखिए, मैंने यहाँ पे सभी लगन की कुंडलियां बनाई है और हम बात करेंगे लगन कुंडली पे, ठीक है। सभी लगन की मेरे पास में कुंडलियां हैं, तो किस राशि से निकल के किस राशि में पहुंच रहा है, कहां पे क्या प्रभाव दे रहा है, क्या इफेक्ट बृहस्पति का आ रहा है, वो मैं आज आपको सारी जानकारी देने वाला हूं। तो आप वीडियो पे बने रहिएगा, ध्यान से देखिएगा, स्किप ना कीजिएगा और अपनी अपनी लगन कुंडली उठा लीजिए, देख लीजिए आपकी कौन सी लगन की कुंडली है और आपकी राशि पर, आपके जीवन पर बृहस्पति ये साल क्या करने वाला है, क्योंकि बृहस्पति देव पूरे एक साल तक वृषभ राशि दो नंबर में रहने वाले हैं। तो आपके जीवन पे क्या फर्क पड़ने वाला है एक साल तक, तो आप खुद चेक कर सकते हो अपनी कुंडली के द्वारा। एक बेसिक जानकारी आपको पहले दे देता है बृहस्पति के बारे में। देखिए, बृहस्पति देव जो है वो देवगुरु है, ठीक है। तो जैसे ही कोई ग्रह राशि परिवर्तन करता है तो उसका एक हफ्ता पहले, लगभग 10 12 15 दिन पहले असर स्टार्ट हो जाता है। उसके सिम्टम्स शरीर में भी दिखने नजर आ जाते हैं, लक्षण दिखने लगते हैं और हमारे जीवन पर भी इफेक्ट दिखना शुरू हो जाता है। बृहस्पति का संबंध जो होता है हमारे डाइजेशन से होता है, पेट से होता है, ठीक है। तो जिन लोगों को डाइजेशन का प्रॉब्लम बन रहा है, खाने पीने में कॉन्स्टिपेशन, एसिडिटी बन रही है, पेट का प्रॉब्लम ज़्यादा बन रहा है, दिक्कत हो रही है, खान पान, लीवर से जुड़ी हुई चीज़ें बन रही है, समझ लीजिए बृहस्पति का ही प्रभाव है ये, ठीक है। अब देखिए, बृहस्पति देव की जो खुद करेक्टरिस्टिक है, धार्मिक और सात्विक प्रवृत्ति। जो सात्विक प्रवृत्ति होती है वो भी बृहस्पति ही देता है। अगर कोई शराब नशे की गिरफ्त में है, ठीक है, और काफी छोड़ने का प्रयास कर रहे हैं और बृहस्पति उनकी कुंडली में शुभ स्थिति में आ गए हैं, तो वो छोड़ देंगे, इस समय उनके योग बन जाएंगे। धर्म से इंसान जुड़ना शुरू हो जाएगा, धार्मिक प्रवृत्ति बढ़नी शुरू हो जाएगी। पेट की बीमारियां, गैस, एसिडिटी, लीवर से जुड़ी तमाम समस्याएं, शुगर भी इसी में एक एक पार्ट आता है। संतान का सुख जिनको नहीं मिल रहा है, संतान का सुख भी बृहस्पति देव देते हैं। जैसे किसी को पुत्री की चाहता है, किसी को पुत्र की चाहता है, उसको उसका भी देते हैं। पद प्रतिष्ठा, प्रमोशन रुका हुआ है, प्रमोशन नहीं हो रहा है, काफी काफी सालों से पेंडिंग में है, उसमें भी लाभ मिलेगा। मान सम्मान की किसी को हानि हो रही है, अपयश हुआ है, तो उसका भी पूरा फायदा यहाँ पे होगा। अभी आपका सम्मान बढ़ना शुरू हो जाएगा क्योंकि बृहस्पति आपके फेवर में आ जाएंगे।
आध्यात्मिक ज्ञान जो गहरा ज्ञान होता है, धर्म से जुड़ा हुआ होता है, ईश्वर से भक्ति जुड़ा होता है, वो होता है। और संस्कार तो बृहस्पति देव देते ही देते हैं, धन का लाभ कराते हैं। तो ये कुछ छोटे से करेक्टरिस्टिक मैंने लिखे जो बृहस्पति आपके जीवन में देंगे और इसमें डाइजेशन का जो पार्ट होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट है अभी फिलहाल के लिए। अब देखिए मैंने यहाँ पे अलग अलग लगन की कुंडलियां ली है। देखिए मैंने यहाँ पे मेष लगन की कुंडली ली है। अगर किसी जातक की मेष लगन की कुंडली है तो अभी बृहस्पति देव कहाँ पे बैठे हुए हैं? यहाँ पे। अब निकल के कहाँ पे आ जाएंगे गुरु? सेकंड भाव में आ जाएंगे वृषभ राशि में। कब? 1 मई 2024 को लगभग दोपहर 1-2 बजे के बीच में आ जाएंगे और 14 मई 2025 तक यहाँ पे रहने वाले हैं। देखिए मैं आपको कुंडली में अगर पूरी गहराई में बताने लगूंगा तो वीडियो कई घंटे तक चली जाएगी, तो मैं आपको मोटे मोटे तौर पे बता देता हूं। देखिए बृहस्पति देव मेष लगन है, मेष लगन में बृहस्पति देव को नंबर मिला है, एक तो मिला है नौवां घर और एक मिला है बारहवां घर। ये होता है भाग्य का घर, ये होता है आपकी विदेश यात्राओं का घर, खर्चों का घर, ठीक है। तो बृहस्पति देव मेष लगन में भाग्य के मालिक होते हैं। अगर कोई ग्रह उसी को त्रिकोण का भाव मिला है और एक छह आठ बारह का मिला है तो उसको छह आठ बारह का दोष नहीं लगता है। तो यहाँ पे बृहस्पति देव पॉजिटिव है, योग कारक है। और बृहस्पति देव पॉजिटिव है तो पॉजिटिव होकर ही यहाँ पे बैठेंगे। और पॉजिटिव होने के बाद में बृहस्पति जो देखेंगे, बृहस्पति की दृष्टि होती है पांचवी, सातवीं, नौवीं। अब पांचवी, सातवीं, नौवीं दृष्टि कहाँ पड़ेगी? यहाँ का फल देंगे एक दो तीन चार पांच, एक यहाँ का फल देंगे छह सात, एक यहाँ का फल देंगे आठ नौ, एक यहाँ का फल देंगे। कुल मिला के बृहस्पति देव ये तीन जगह पे अपनी दृष्टि डाल रहे हैं, ठीक है। तो इन तीन जगह का फल बृहस्पति देव देंगे। अब देखिए कुछ लोग कहते हैं कि तो छठवां आठवां घर है, लेकिन बृहस्पति देव शुभ स्थिति में तो शुभ फल देंगे। अब बृहस्पति देव यहाँ का फल देंगे, यहाँ का क्या फल रहेगा? ये परिवार का है, धन का है, वाणी का है, कम्युनिकेशन का है, पैतृक सुख संपत्ति का है। परिवार में वाद विवाद चल रहा हो तो वो ठीक होगा। पांचवी दृष्टि देखिए कहाँ पड़ रही है, आपके छठवें भाव पर चल रही है। अगर कोई बहुत लंबा कर्ज चला आ रहा है काफी सालों से और उतरने नहीं रहा है, परेशान है, तो बृहस्पति देव आपका कर्ज भी उतरवाएंगे, क्योंकि यहाँ पे शुभ दृष्टि देख रहे हैं ये आपकी। देखिए ये आयु का होता है, लंबी बीमारियों का होता है, मृत्यु का होता है। आपकी आयु बढ़ाएंगे बृहस्पति देव यहाँ पे। और बृहस्पति देव लंबे समय से चली आ रही कोई असाध्य बीमारी वो आपकी खत्म होने वाली है मेष लगन के लोगों के लिए, ठीक है। मेष राशि कह सकते हैं, मेष लगन राशि। और बृहस्पति की नौवीं दृष्टि पड़ रही है आपके कैरियर पे, आपको रोजगार का, कैरियर का, जॉब का प्रमोशन देंगे, आपके कैरियर में बढ़ोतरी होगी। और भाग्य तो उदय आपका होगा ही होगा। यहां से आपका विदेश यात्रा भी देखी जाती है, फोर्थ भाव को भी देखा जाता है। तो कुल मिला के मेष राशि के लोगों के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है।
एक पुखराज पहन लीजिए, आपको बहुत लाभ होगा। ठीक है, दूसरी बात करेंगे देखिए वृषभ राशि के लिए। वृषभ राशि के जातकों के लिए बृहस्पति देव को कुंडली में देखिए एक तो मिला है आठवां घर और एक मिला है आपका ग्यारहवां भाव। तो बृहस्पति देव वृषभ लगन की कुंडली में शुभ स्थिति में नहीं होते, यहाँ पे अच्छे फल नहीं देते हैं। और बात करें तो कहाँ पे है, अभी यहाँ पे बैठे हुए थे गुरु, अब यहाँ पे आ गए हैं गुरु, तो कुल मिला के यहाँ पे बहुत अच्छे फल नहीं देंगे। गुरु अपनी दृष्टि पांचवी डालेंगे यहाँ पे, सातवीं दृष्टि डालेंगे यहाँ पे और नौवीं दृष्टि डालेंगे यहाँ पे। तो वृषभ राशि के लोगों को बहुत अच्छा फायदा नहीं होगा। फिर भी देवगुरु बृहस्पति देवगुरु होते हैं तो संतान से जुड़ी हुई देखो बेनिफिट तो थोड़ा बहुत देंगे लेकिन नुकसान ज्यादा रहेंगे। तो संतान से जुड़ी चीजों में आपको कष्ट होना शुरू हो जाएगा। शेयर मार्केट, लॉटरी, सट्टा, जुआ अगर खेलते हैं तो उसमें आपको नुकसान होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, और मैरिड लाइफ में आपकी प्रॉब्लम बननी शुरू हो जाएगी। पति पत्नी से, पत्नी पति के साथ में कलह कलेश होना शुरू हो जाएगा और भाग्य की हानि होनी आपकी शुरू हो जाएगी। देव गुरु बृहस्पति सात्विक होते हैं तो थोड़ा सा आपका भाग्य का साथ दे सकते हैं, नहीं तो कुल मिला के वृषभ राशि के जातकों के लिए यह बहुत अच्छा नहीं रहने वाला है। क्योंकि ये बृहस्पति देव हैं तो बृहस्पति देव आपको समस्या तो देंगे, परेशान भी करेंगे, लेकिन कुछ महीनों के बाद में एडजस्ट होके फिर आपको बेनिफिट भी देंगे, संतान को सुख भी देना शुरू करेंगे। इस तरह से आपकी चीजें बैलेंस करनी हो जाएगी यहाँ पे। तो कुल मिला के मिला जुला रहेगा, इन लोगों के लिए बहुत अच्छा नहीं रहेगा। अब बात करते हैं देखिए मिथुन लगन के लोगों के लिए। मिथुन में बृहस्पति देव को दोनों केंद्र के पार्ट मिले हुए हैं, नौ और बारह जगह। ठीक है, ये मैरिड लाइफ का है और ये है बृहस्पति देव किसके लिए, कैरियर के लिए। और यहाँ पे बैठे हुए हैं बृहस्पति देव अभी कहाँ, गुरु में, अभी बड़े शुभ स्थिति में बैठे हुए हैं यहाँ पे। इन लोगों के लिए साल बहुत अच्छा रहा है। अब यहाँ से निकल के जा रहे हैं गुरु यहाँ पे बारहवें घर में, तो ये खर्चों का है, तो इनके खर्चे बढ़ने बहुत ज्यादा शुरू हो जाएंगे। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे कर्ज का है तो थोड़ा सा फाइनेंशियल इशू भी बनना शुरू हो जाएगा, क्योंकि बृहस्पति देव मिथुन लगन में पॉजिटिव होते हैं। ठीक है, क्योंकि इनको केंद्र के भाग मिले हैं, तो शुरुआत में तो यहाँ पे इन्हें एडजस्ट करने में प्रॉब्लम आएगा, यहाँ पे समस्या देंगे शुरू के दो तीन महीने, लेकिन उसके बाद जैसे ही एडजस्ट हो जाएंगे फिर उसके बाद ये यहाँ पे फायदा देंगे। शुरुआती दौर में आपको थोड़ी सी समस्या बनेगी, पेट की प्रॉब्लम्स भी बनेगी, उसके बाद में धीरे धीरे बृहस्पति देव आपके फेवर में आना शुरू हो जाएंगे और आपको फायदा भी देंगे। पुखराज आप भी पहन सकते हो। ठीक है, एक दो तीन चार पांच, संपत्ति का योग बृहस्पति देव यहाँ पे बनाएंगे, लेकिन शुरुआत में समस्या देंगे, ये कंफर्म है। ठीक है, यहाँ पे बृहस्पति देव संपत्ति का योग बनाएंगे, कर्ज को भी यहाँ पे उतारेंगे। ठीक है, और यहाँ पे आपकी आयु को भी बढ़ाएंगे, बीमारियों को भी खत्म करेंगे। मैं फिर भी आपसे ये बोल रहा हूँ, शुरुआत में प्रॉब्लम देंगे, लेकिन जैसे वो एडजस्ट हो जाएंगे फिर आपके दो तीन महीने बाद आपको फायदा देना शुरू करेंगे। आप इस चीज को नोट भी करना, महसूस करना, सिर्फ कहने की बात नहीं है ये।
अच्छा, एक बात और, कुछ लोग बोलेंगे कि हमें तो बृहस्पति देव जैसा आपने बताया पंडित जी ऐसे नहीं हो रहा है, तो मैं कुछ लोगों की जानकारी के लिए बता दूं, अगर किसी की लगन कुंडली में शुरुआत से ही बृहस्पति देव दस नंबर में बैठा हुआ है, दस नंबर बृहस्पति की नीच राशि होती है, तो अगर बृहस्पति देव नीच राशि में बैठा है तो उन लोगों के लिए यहाँ बृहस्पति देव नेगेटिव रिजल्ट देंगे, पॉजिटिव रिजल्ट नहीं मिलता है। जब बृहस्पति देव छठवें, आठवें, बारहवें भाव में बैठा हुआ है तो भी बृहस्पति देव खराब रिजल्ट देता है। वो बृहस्पति से जुड़ी चीजों का दान करें, ठीक है, बाद में बात करेंगे उस बारे में भी। अब बात कर लेते हैं कर्क लगन वालों के लिए। देखिए बृहस्पति देव अभी कैरियर में बैठे हुए हैं, यहां से निकल के पहुंच जाएंगे गुरु यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे कर्क लगन में बृहस्पति देव वैसे भी भाग्य के मालिक होते हैं, देखिए यहाँ पे, तो बृहस्पति देव यहाँ पे लाभ धन का, और शेयर बाजार वालों के लिए तो लॉटरी लग गई है, मान लीजिए खुल गया है उनका किस्मत। यहाँ से सीधा पंचम भाव की दृष्टि जाती है तो शेयर बाजार का लाभ देंगे ही देंगे, ठीक है। पराक्रम मनोबल बढ़ेगा यहाँ पे, देखिए ये पांचवी दृष्टि से, एक दो तीन चार पांचवी दृष्टि से, ठीक है। छोटे भाई बहनों के साथ कोई संबंध विवाद चल रहा है तो वो खत्म हो जाएगा। संतान का घर होता है, संतान का सुख मिलना शुरू हो जाएगा। बहुत टाइम से प्रयास कर रहे हैं, संतान का सुख नहीं हो पा रहा है, पुत्री या पुत्री या फिर कंसीव करने में प्रॉब्लम, तो यह सारी चीजें बृहस्पति देव ठीक कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे देखिए प्रेम का है तो प्रेम संबंधों में मधुरता आएगी। अगर कोई वाद विवाद प्रेमी के साथ चल रहा है वो भी ठीक हो जाएगा। अफेयर्स में प्रॉब्लम आ रही है वो ठीक हो जाएगा। और देखो उसी को शादी में कन्वर्ट कर देंगे। नौवीं दृष्टि यहाँ पे बृहस्पति की वैवाहिक जीवन पे पड़ती है, तो बृहस्पति देव यहाँ पे भी आपको पॉजिटिव रिजल्ट देने वाले हैं। कर्क, कर्क लगन के लोगों के लिए सबसे बेस्ट रहने वाला है बृहस्पति देव का। उसके बाद बात कर लेते हैं सिंह लगन के लिए। देखिए यहाँ पे बृहस्पति देव जो बैठेंगे कहाँ पे, यहाँ पे बैठे हैं भाग्य में भी, यहाँ से निकल के गुरु पहुंच रहे हैं कहाँ पे, वृषभ राशि में आपकी यहाँ पे पहुंच रहे हैं। तो ये होता है कैरियर का, कैरियर में पद प्रतिष्ठा, आपका प्रमोशन होने के लिए बिल्कुल रेडी है, तैयार है, ठीक है। आपका जॉब है, प्रमोशन है, बिजनेस है, वहां पे बहुत अच्छी ग्रोथ होने वाली है। उस, उसी पैसे के द्वारा आप यहाँ पे देखिए संपत्ति में इन्वेस्टमेंट करने वाले, भूमि का, वाहन का, मकान का, दुकान का, प्रॉपर्टी का, विदेश यात्रा को बनाएंगे। यहाँ पे देखिए विदेश यात्रा के जो लगे हुए प्रयास में, विदेश यात्रा फोर्थ हाउस एक्टिवेट होगा तो विदेश यात्रा का यहाँ पे योग बनना शुरू हो जाएगा। बृहस्पति देव देखिए यहाँ पे खुद अपनी राशि में, तो यहाँ का भी अपने आप को फायदा देंगे। यहाँ पे संतान का, धन का, शेयर बाजार का फायदा देना शुरू करेंगे। और लंबे समय से कर्ज चला रहा है तो देखिए ये, ये भी आपका उतरना शुरू हो जाएगा, कर्ज से मुक्ति मिल जाएगी आपको। एक दो तीन चार पाँच, धन सेविंग्स बढ़नी शुरू हो जाएगी, ठीक है। पारिवारिक जो संपत्ति का कोई बंटवारा या संपत्ति से जुड़ी हुई चीज है तो उसमें भी आपको सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी, परिवार का सुख मिलना शुरू हो जाएगा। तो कर्क लगन के लिए, सॉरी ये सिंह लगन के लोगों के लिए तो सबसे बेस्ट रहने वाला है, ठीक है। पुखराज यहाँ पे भी पहन लीजिए, पुखराज यहाँ पे भी पहन लीजिए, पुखराज यहाँ पे भी पहन लीजिए, यहाँ पे पुखराज मत पहनिए, ठीक है। और यहाँ पे कुछ समय के बाद रुक के पहनिए, अभी पुखराज सही नहीं है यहाँ पे। जब हो जाएंगे दो से तीन महीने, उसके बाद एडजस्ट होने के बाद आप पहन सकते हैं। तब तक बृहस्पति के वैदिक बीज मंत्र का जाप कीजिएगा। बात कर लेते हैं कन्या लगन के लिए। देखिए कन्या लगन के लोगों के लिए बृहस्पति देव जो है कहाँ पहुंच रहे हैं, अभी यहाँ बैठे हुए थे, गुरु अब यहाँ पे पहुंच गए भाग्य के स्थान में, ठीक है। और कन्या लगन के लोगों के लिए बृहस्पति देव को जो स्थान मिले हैं उसमें फोर्थ, दोनों केंद्र के मिले हैं, फोर्थ और नाइन्थ। संपत्ति का मिला है और मैरिड लाइफ का, वैवाहिक जीवन का, साझेदारी का, पार्टनरशिप का मिला है। तो इन दोनों में तो फायदा होगा ही होगा। साथ में यहाँ से जो बृहस्पति देव दृष्टि डालेंगे हेल्थ पे, असाध्य बीमारी, रोग अगर कोई चल रहा है तो बिल्कुल खत्म कर देंगे बृहस्पति देव। संस्कार बहुत ज्यादा अंदर डाल देंगे, ठीक है। नौवीं दृष्टि देखिए कहाँ पड़ती है, सातवीं दृष्टि पड़ती है यहाँ पे और नौवीं दृष्टि पड़ती है यहाँ पे। शेयर मार्केट, लॉटरी, सट्टा, इस तरह की चीजों में फायदा होगा, ठीक है। संतान का सुख होगा, प्रेम संबंधों में मधुरता आएगी और यहाँ से आपका पराक्रम बढ़ेगा। छोटे भाई बहनों के साथ मधुर संबंध बनेंगे, छोटी यात्राओं का लाभ होगा, स्वास्थ्य का लाभ होगा, धर्म का लाभ होगा और विदेश यात्रा का तो शत प्रतिशत योग बना हुआ है, क्योंकि यहाँ का आपका भाग्य नाइन्थ भाव भी एक्टिवेट हो गया, फोर्थ भाव भी एक्टिवेट हो चुका है, तो विदेश यात्रा आपकी कंप्लीट है। आपका अगर कोई पीआर वगैरह कुछ भी बचा हुआ है, पेंडिंग में है, तो वो कंप्लीट हो जाएगा। आप लोगों के लिए पूरा पूरा फायदा बृहस्पति देव यहाँ पे दे रहे हैं। आप वैसे भी आइडिया लगा सकते हैं, जिनको ये सारी प्रॉब्लम्स बन रही है बृहस्पति उनके लिए खराब है, जिनके लिए ये सारी चीज़ें ठीक हो रही है, पेट की बीमारियां टाइप से ठीक हो रही है, आपकी सही हो रही है, पहले बहुत बनती थी क्या, सब ठीक होती जा रही है धीरे धीरे, समझ लीजिए बृहस्पति आपका ठीक हो रहा है, आपके फेवर में है। और बृहस्पति की पोजीशन आप अपनी कुंडली से भी चेक कर सकते हो, ठीक है। अगर आपकी पोजीशन ठीक है बृहस्पति की, तो आप क्या कर सकते हो, एक पुखराज पहन लीजिए, पुखराज स्टोन पहन लीजिए, ये सोने में पहना जाता है। उसके अलावा पंचधातु में या किसी भी पीली धातु में पहन सकते हो इसको, ठीक है। जो तर्जनी उंगली होती है जिसे इंडेक्स फिंगर कहते हैं, उसमें पहना जाता है। उस पर मैं पूरी वीडियो भी बना चुका हूं। और जिनको ये सारी चीजों में समस्या आ रही है, बृहस्पति खराब फल दे रहे हैं, गुरुवार के दिन, बृहस्पतिवार के दिन पीली चीजों का दान करना शुरू कर दीजिए, केले का, हल्दी का, अरहर का, उनका जितना हो सकता है दान कीजिए। और मंत्र बृहस्पति का होता है ओम ब्रह्म बृहस्पति नमः, वैदिक बीज मंत्र, इसका सभी को जाप करना है। इसके लिए चाहे किसी की कुंडली में पॉजिटिव हो बृहस्पति, चाहे किसी की कुंडली में नेगेटिव हो, तो उसके लिए आप सब लोग आप जाप कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो ये मेरी वीडियो थी, मैंने इसमें छह राशि के बारे में बताया है, छह लगन के लोगों के बारे में। वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी तो मैं इसका सेकंड पार्ट डालूंगा। तो अगर आप चाहते हैं कि सेकंड पार्ट भी बने इसका, तो आप कमेंट कीजिए, ठीक है। और अगर कोई जानकारी चाहिए तो आप बता सकते हो। मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के धन्यवाद। Thank you so much.